रामानुजगंज से खबर है जोहां तालाब में डूबने से मासुम की मौत हो गई है खेलने के दौरान ये हाथसा हुआ तालाब के पास मासुम खेल रहा था रामानुजगंज के चेरा गाउं का ये पूरा मामला बताया जा रहा है कि बारिश के समय अक्सर लोगों से आपील की जाती है कि जितना जादा हो सके नदी नालों से तालाब से वो दूरी बना कर रहे एक बड़े हाथसे यहां पर हो सकते हैं और देखें, यहां पर भी लापरवाही बढ़ती दी कहीं ना कहीं क्योंकि तलाब के पास ही मासुम खेल रहा था जिसकी वज़ा से उसका पैर फिसल गया और एक बड़ा हाथसा यहां पर हुआ है तो खेलने के दौरान मासुम यहां पर फिसला है कहीं न कहीं आप पर परिशनों की भी लापरवाही है जिनोंने मासुम पर ध्यान नहीं दिया और कहीं न कहीं मासुम की भी लापरवाही क्योंकि लदी नालों के पास खेलना कितना सादा घातक साबित उसकता है इसकी कई खबरे पहले भी सामने आ चुके हैं